प्यारे बच्चों, स्वागत आप सभी का हमारे इस यूटूब चैनल पर और आज के अपनी इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं Class First English Book का Chapter No.3 जिसका नाम है Three Little Goats तो आप सभी बुक अपने सामने रखें ताकि आप सभी मेरे को Chapter के अच्छे से रीड कर सकें तो चलिए सुरू करते हैं धन की अच्छे से रीडा आप सभी मेरे कर देक अच्छे से एडा एडाए आप साप सभा रेक्षे One day a big bad wolf came to Sonu house. He said, I will huff and puff and I will blow your house down. So he huffed and puffed and blew Sonu's house down. Sonu ran to Monu house. The wolf came to Monu's house. He said, I will huff and puff and I will blow your house down. So he huffed and puffed and blew Monu's house down. Sonu and Monu ran to Gonu's house. The wolf came to Gonu's house. He said, I will huff and puff and I will blow your house down. So he huffed and puffed but he could not blow the brick house down. It was very strong. The wolf sent away and Sonu, Monu and Gonu lived happily together in the red brick house. House. So, now we will explain the explanation of this. You will hear the explanation of this. You will hear the explanation of this. So, let's go. Let's go. let's go. Let's come. बने घर में रहता था मूनू एक लकडी से बने घर में रहता था और गुनू एक इनित से बने यानि पक्के घर में रहता था एक दिन एक बड़ा गंदा भेडिया सोनू के घर आया और उसे हैं कहा कि मैं बड़े गुस्से में आकर तुम्हारा घर उड़ा दूँगा और वह स सोनू के घर को उड़ा देता है तब सोनू मोनू के घर जाता है बेडिया मोनू के घर भी आ जाता है वह कहता है कि मैं बड़े गुस्चे में आकर तुमारा भी घर उड़ा दूँगा और वह मोनू के घर को भी उड़ा देता है सोनू और मोनू गोनू के घर जाते हैं भेडिया वहाँ भी पहुँच जाता है और कहता है मैं बड़े गुस्से में आकर तुमारा घर भी उड़ा दूँगा वहाँ गोनू के घर को उड़ाने की कोशिस करता है लेकिन वहाँ नहीं उड़ता क्योंकि वह घर बहुत मजबूत था भेडिया वहाँ से चला जाता है और सोनू, मोनू और गोनू खुशी-खुशी एक साथ उस लाल इनिट वाले पत्थर के घर में रहने लगते हैं I hope आप सभी को चप्टर अच्छे से क्लियर हो गया होगा अगर आपको कोई भी डाउट हो तो मुझे कमेंट करें और अपने इस चप्टर की एक बार रेडिंग अवस्थे करें Thank you students for watching my video